क्या आपके आसपास ऐसे लोग हैं जिन्होंने आपकी फीलिंग्स की बिल्कुल कदर नहीं की है? क्या आपके पार्टनर तक ने आपकी फीलिंग्स की कदर नहीं की है? क्या आपके पार्टनर किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन में है जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी बिल्कुल नर्क हो चुकी है? आपके पीठ में कहीं ना कहीं खंजर डाले गए हैं, आपको धोखा दिया गया है, आपके पीठ पीछे से बहुत कुछ किया गया, बहुत कुछ बोला गया, सामने आकर के बोलने की हिम्मत नहीं थी। आप में से कई लोग यहाँ पर ब्लॉक भी दिखाई दे रहे हैं, नो कॉन्टैक्ट में भी दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं इन कार्ड्स के थ्रू क्या बताना चाहते हैं ये कार्ड्स आप लोगों के बारे में। सो हेलो एवरीवन, मैं Ritu Bhardwaj tarot reading 2190 से मेरे इस चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। So general collective timeless reading होती है। आप जब भी इस वीडियो को देखेंगे आपके साथ रेजोनेट करेगी और जितना भी पार्ट आपके साथ रेजोनेट करेगा उतना आपको रखना है, बाकी का छोड़ देना है। और अगर आप लोग अपनी पर्सनल रीडिंग्स बुक करवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप का लिंक दिया हुआ है, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और अपनी पर्सनल रीडिंग्स आप बुक करवा सकते हैं। पर्सनल सेशंस पेड होते हैं, चार्जेबल होते हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। एंड प्लीज़ मैसेज कीजिएगा, फ़ोन्स हम अटेंड नहीं कर पाते हैं, ओके, सो फ़ोन कॉल्स नहीं कीजिएगा, आप मैसेज कीजिएगा, आपका रिप्लाई बिल्कुल आ जाएगा। ओके, सो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं क्या बता रहे हैं ये कार्ड्स आप लोगों के बारे में। आप जिस भी पर्सन के बारे में सोच रहे हैं उस पर्सन का नाम अपने इमेज और उनका नाम अपने दिमाग में रख लीजिएगा। और जो लोग भी tarot कार्ड रीडिंग के लिए नए हैं मैं उनको बता दूं, कार्ड्स के अंदर एनर्जीज होती है, सो आपको एनर्जीज़ के साथ कनेक्ट करना पड़ता है। ओके, सो आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप tarot कार्ड चैनल का हिस्सा बन पाएँ और कार्ड्स के साथ कनेक्ट हो पाएँ। So Instagram, YouTube and Facebook, आप किसी भी सोशल मीडिया पे जाकर के हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और जो भी आपकी मैनिफेस्टेशंस है, जो कि आप जो भी आपकी विशेज़ हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। ओके, सो लिखेंगे तो ज़रूर पूरी होगी। और जो भी कार्ड आप क्लेम करना चाहते हैं ज़रूर कीजिएगा। सो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं क्या बता रहे हैं ये कार्ड्स आप लोगों के बारे में। ओके, तो चलिए प्रेयर के साथ मैं इस वीडियो को शुरू कर रही हूँ। So all the divine energies, Bajrangbali universe angels, please viewers को बताइए क्या कुछ हो रहा है इन लोगों की लाइफ में। सो, चलिए कार्ड को मैं रैंडम स्प्रेड करूँगी और फिर हम रैंडम ही इसको ओपन करेंगे। सो, कार्ड्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी कार्ड आप सेलेक्ट करेंगे अगर वो कार्ड फर्स्ट ओपन होता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा card number one, card number two. So जो भी कार्ड आपकी एनर्जी से ओपन होगा वो आपसे रेजोनेट ज़रूर करेगा। सो, चलिए ये मैंने कार्ड्स यहाँ पर रख लिए हैं और अब एक एक करके इनको ओपन करेंगे। सो कार्ड्स के साथ कनेक्ट हो जाइए जल्दी जल्दी से। ओके, सो चलिए फर्स्ट कार्ड मैं ओपन करने जा रही हूँ।
ओके, सो चलिए फर्स्ट कार्ड ओपन करते हैं सबसे पहले। ओके, सो चलिए ये मैंने कार्ड नंबर वन निकाल लिया है। आप में से जितने लोगों ने ये कार्ड सेलेक्ट किया होगा लिखिएगा card number one. So check out करते हैं। ओके, सो पहला ही कार्ड यहाँ पर आया है एस ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड। सो आप लोग okay, so Gemini Libra Aquarius Mithun Tula Kumbh राशि सबसे पहले निकल करके आई है। सो ये सब स्वॉर्ड का कार्ड साफ साफ बता रहा है कि आप हो डिसीजन मेकर, आप हो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट, आपको विक्ट्री पसंद है, आपको सक्सेस पसंद है, आपको बिल्कुल क्लियर थिंकिंग वाले लोग पसंद है, आपको झूठ फरेब मक्कारी जालसाजी से बहुत ज़्यादा नफरत है, आपको सच बोलना पसंद है और सच ही सुनना पसंद है। आप लोगों को इनजस्टिस, किसी का गलत काम किया हुआ बोला हुआ आपको बिल्कुल पसंद नहीं है, आपको गलत लोग पसंद नहीं हैं, जो लोग गलत करते हैं उनसे आप बिल्कुल नफ़रत करने लग जाते हो। एक पल के लिए भी अगर आपके साथ किसी ने गलत किया होगा तो आप बहुत ज़्यादा नफ़रत करते हो ऐसे लोगों के साथ। आप बहुत ज़्यादा टैलेंटेड तो हो, राइट, एंड आप रिलेशनशिप के अंदर बहुत ज़्यादा चैलेंजेस भी फेस करते हो, ठीक है। आप में से कई लोग ऐसे होंगे जिन्होंने अपनी लाइफ के अंदर रिलेशंस में काले बादल देखे हैं, बिल्कुल क्लियर क्लाउड्स नहीं रहे हैं आपकी लाइफ के अंदर। फेस किया है आपने चैलेंज बहुत ज़्यादा अपने इस रिलेशनशिप में। ओके, एंड डिसीजन मेकर भी आप ज़रूर हो। जो भी आप डिसीजंस लेते हो अपनी लाइफ में, कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगता है कि वो सही होते हैं और आपको जो भी आपकी ज़िंदगी में अभी चल रहा है, राइट, उसको लेकर भी आपको लगता है कि जो भी हुआ वो सही हुआ। आप में से कई लोग ऐसे हैं जो आर्ग्यूमेंट्स में फंसना नहीं चाहते हैं, लेकिन आर्ग्यूमेंट्स में फंस जाते हैं। जिनको फेलियर्स पसंद नहीं है लेकिन फेलियर्स आ जाते हैं, ठीक है। एंड ब्लॉकेजेस भी दिखाई दे रही हैं। आप में से कुछ लोगों की लाइफ में ब्लॉकेजेस भी आ रही हैं। आप लोगों में से कई लोगों के साथ इनजस्टिस भी हुआ है। सो और energies, this is card number two. Okay, so देखिए यहाँ आया है थर्ड पार्टी सिचुएशन। सो आप में से कई लोगों की ज़िंदगी में थर्ड पार्टी सिचुएशन है। ज़्यादातर लोगों की, जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, थर्ड पार्टी सिचुएशंस आप लोगों की ज़िंदगी में है, जिसकी वजह से आपका रिलेशनशिप टॉक्सिक हुआ है। आपको ऐसा लगा है कहीं ना कहीं कि आपके साथ इनजस्टिस हुआ है और आपको धोखा धोखा दिया गया है, आपसे झूठ बोला गया है, आपके रास्ते ब्लॉक किए गए हैं। ये भी पॉसिबिलिटी है आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक कर दिया हो इस थर्ड पार्टी की वजह से। गुस्सा बहुत ज़्यादा है आपके अंदर कि किसी और की वजह से आपके पार्टनर ने आपसे झूठ बोला और धोखा दिया।
ओ वाह, नेक्स्ट कार्ड आया है व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड। सो जल्दी जल्दी से इसको क्लेम ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये सब होने के बाद आपके पार्टनर आप कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी में चले तो गए हैं, लेकिन यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड ये बता रहा है कि बहुत जल्द आपकी लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं। आप में से कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी लाइफ को ऑलरेडी बदल लिया है, फॉर्चून की तरफ आप चेंज कर चुके हो, इस दुख से तकलीफ़ से बाहर निकलना चाहते हो। आप में से कई लोग निकल भी गए हो और नहीं चाहते हो इस पर्सन का चेहरा दोबारा से देखना। आप चाहते हो ये समय आगे बढ़े और आपके लिए नए रास्ते खुलते चले जाएं। आप अपनी लाइफ में ग्रो करना चाहते हो तो बहुत जल्द वो ग्रोथ का टाइम आपका आना आने वाला है। लेकिन आप में से जो लोग चाहते हैं रीयूनियन, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आप मूव ऑन कर गए हैं, न्यू पार्टनर चाहते हैं या फिर उसी पार्टनर के साथ रीयूनियन चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर टाइम उन लोगों के लिए भी बदल रहा है जिसको रीयूनियन चाहिए। सो क्लेम ज़रूर कीजिएगा। एंड आपके अंदर भी इस डिफरेंस के बाद, इस इंसिडेंस के बाद आपके अंदर भी बहुत ज़्यादा चेंजेस आ चुके हैं। पहले अगर आपको लगता था कि सब कुछ ठीक है, अब आप समझ चुके हो कि प्रैक्टिकल चीज़ें क्या होती है और हाइपोथेटिकल क्या। हो सकता है आपके पार्टनर ने बहुत इल्ज़ाम आपके ऊपर लगाए हों, सारी प्रॉब्लम्स आपके नाम पर ही उन्होंने बिल फाड़ा है कि तुम्हारी वजह से ही हुआ, जो कुछ भी हुआ मैंने तुम्हारी वजह से किया, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीज़ें आप लोगों की लाइफ में ज़रूर हुई हैं। कार्ड नंबर फोर ओपन करते हैं, नाइट ऑफ पेंटिकल्स। तो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि आ गई है एंड कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क, मीन, वृश्चिक राशि आ गई है। ओके, सो यहाँ पर देखो आपको बहुत बहुत ज़्यादा ब्लॉकेजेस दिए गए हैं। आप में से कई लोग ऐसे हैं जिसके पैसे रोक लिए गए हैं, जिसकी ग्रोथ रोक ली गई है। आपके पार्टनर ने आपका सब छीन करके इस थर्ड पार्टी को दे दिया है, यहाँ तक कि पैसे तक रोक लिए हैं, खुद भी रुक गए हैं, आपकी तरफ नहीं आना चाहते हैं। अभी तो ये थर्ड पार्टी की तरफ दीवानों की तरह चिपके हुए हैं। सो, कहीं ना कहीं चीज़ें इनकी इनकी एनर्जीज देखोगे आप इस कार्ड को ध्यान से, ब्लॉक है, जो सोच करके गए थे वो नहीं मिल रहा है। आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन नहीं बढ़ पा रहे हैं। चीज़ें जैसी सोची थी वैसी बिल्कुल भी नहीं है। जो सोच करके आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी सिचुएशन में गए थे वो चीज़ें नहीं मिल रही हैं। Card number five, okay, so बहुत जल्द आपके घर में बहुत खुशियाँ आती हुई दिखाई दे रही हैं। अगर आप लोग रीयूनियन मैनिफेस्ट कर रहे थे तो डेफिनेटली ये पार्टनर आपके पास आएंगे और बहुत खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आ जाएंगी, जो कुछ भी आप एक्सपेक्ट करते हो। लेकिन अगर आपको गुस्सा है, आप इस बंदे को, इस इंसान को अपनी ज़िंदगी में वापस नहीं लाना चाहते हो, तो बहुत जल्द आपके घर में पॉजिटिविटी आती हुई दिखाई दे रही है।
अब वो पॉजिटिविटी किसी खुशखबरी के साथ भी हो सकती है, किसी नए पर्सन के साथ भी हो सकती है, या फिर कुछ ऐसा आपकी ज़िंदगी में, आपके घर में बहुत जल्द घटने वाला है जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में खुशहाली बढ़ जाएगी, आ जाएगी। सो चार नंबर का कार्ड यहाँ पर ये दिखा रहा है कि बहुत बहुत अच्छी नज़र राहु की आपके ऊपर पड़ी है। सो आपका घर बहुत जल्द बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप लोग घर बनाना चाहते हैं, अगर आपको अपनी घर में सुख शांति चाहिए तो बहुत जल्द आती हुई दिखाई दे रही है। अगर आपको अपनी लाइफ में, आपके घर में कोई न्यू पर्सन चाहिए तो वो भी आता हुआ दिखाई दे रहा है, और सेम पर्सन चाहिए तो वो भी एक नई शुरुआत बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी में होती हुई दिखाई दे रही है। सो बहुत सेलिब्रेशंस आपकी लाइफ में बहुत जल्द आने वाले हैं, खुशियों भरा माहौल आने वाला है। जो भी दुख था ये व्हील ऑफ फॉर्चून ख़त्म कर दिया है। सो व्हील ऑफ फॉर्चून से सारे दुख ख़त्म हो चुके हैं और आपकी लाइफ में एक अबंडेंस आ रही है, खुशियाँ आती हुई दिखाई दे रही हैं। सो कार्ड नंबर सिक्स ओपन करते हैं। टेन ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड ये बताता है कि जो भी कुछ धोखा आपको दिया गया है, कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगा कि आपकी पीठ में ही खंजर डाल दिए गए हों। आपके अपने पार्टनर ने, आपके अपने रिलेशन ने, आपके अपने प्यार ने आपकी खुशियों के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचा और आपकी ही पीठ में खंजर डाल करके चले गए हैं। सो ये जो तकलीफ़ आपने झेली है ये बर्दाश्त के बाहर रही है। जो भी चीज़ें आपने सोची वो आपको बिल्कुल भी नहीं मिली। सो एक एक दर्द, एक दुख, धोखा आपके अपने ही पार्टनर से जो धोखा मिला है आपको, किसी और के साथ ज़िंदगी आपके पार्टनर बिताने चले गए, आपको रोता छोड़कर, आपको तकलीफ़ में छोड़कर, इस चीज़ का गिल्ट आपको बहुत ज़्यादा है, अफसोस बहुत ज़्यादा है। कार्ड नंबर सेवन, जस्टिस चाहते हो आप, अब चाहते हो न्याय मिले, आप चाहते हो इनको इनका कर्मा मिले, आपके पार्टनर को, इस थर्ड पार्टी को इनके किए की सज़ा दिलाना चाहते हो। आप अब हर तरीके से हार चुके हो, लेकिन हार हुई है आपके एक आपके दुखों की, ठीक है, हार हुई है इन लोगों के जज्बे की जो आपको तोड़ना चाहते थे, आपको तोड़ नहीं पाए क्योंकि डिवाइन का हाथ कहीं ना कहीं आपके ऊपर था। एक पॉजिटिविटी आपको हमेशा मिलती रही, अलग-अलग लोगों से आप पॉजिटिविटी लेते रहे और जो भी आपकी लाइफ में इनजस्टिस हुआ है अब आप चाहते हो कि डिवाइन अब जस्टिस करे। सो क्लेम कीजिएगा justice. So next card open करते हैं, हैंगमैन का कार्ड आया है। देखो आप धीरे धीरे स्पिरिचुअल होते जा रहे हो। आप में से जितने लोग भी सिचुएशन में हैं या निकल रहे हैं, कहीं ना कहीं आपका बिलीव सिस्टम बढ़ता जा रहा है।
कहीं ना कहीं आप और भगवान में आस्था रखने लगे हो और आपकी स्पिरिचुअलिटी जर्नी शुरू हो गई है। आप में से कई लोग ऐसे भी हैं जो इस तकलीफ़ से निकलने के लिए मेडिटेशन करते हैं, तो लिखिएगा मेडिटेशन, क्योंकि आप में से कई लोग ऐसे हैं जो अपनी सेहत को कहीं ना कहीं उस टाइम गंवा चुके थे, लेकिन अब इम्प्रूव करने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं। नेक्स्ट कार्ड ओपन करते हैं, two of sword. Okay, so देखिए ये कार्ड ये बता रहा है कि आपके जो पर्सन है वो कहीं ना कहीं अभी ब्लॉकेजेस के मूड में है, या तो आपको ब्लॉक कर दिया है, आपसे बातचीत नहीं होती है, आप नो कांटेक्ट में हैं। सो डेफिनेटली चीज़ें यहाँ पर आपके लिए नो कांटेक्ट दिखाई दे रही है। अगर आपको ऐसा लगता है कि अभी चीज़ें आगे जाएंगी या नहीं जाएंगी, या आपके पार्टनर आपके पास वापस आएंगे, रीयूनियन करेंगे या नहीं करेंगे, तो अभी वो ब्लॉक ही दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ऑल्दो वो आना चाहते हैं, जस्टिस करना चाहते हैं, ठीक है, बट आपके साथ कहीं ना कहीं चीज़ें बेटर भी करना चाहते हैं। अभी थोड़े से ब्लॉकेजेस हैं इस थर्ड पार्टी की वजह से हो सकता है। सो आपकी लाइफ में सेलिब्रेशंस बहुत जल्द आती हुई मुझे दिखाई दे रही हैं। आपकी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशंस बहुत जल्द निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा पेशेंस बना के रखिए, ज़रूर आपको न्याय मिलेगा। यही बता रहा है व्हील ऑफ जस्टिस का कार्ड। सो आप जो भी पॉसिबल कर सकते हैं, जो भी पॉसिबिलिटी है आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ लाने के लिए, वो आप सब कुछ ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। खुशियाँ आपकी हैं, आप किस तरीके से अपनी खुशियों को वापस लाएंगे वो आप एक्शन प्लान कर सकते हैं। सो आप कुछ यहाँ पर देख लेते हैं क्या आ रहे हैं गाइडेंस के कार्ड्स। डिवाइन प्लीज़ गाइडेंस के कार्ड्स दे दीजिए, कुछ गाइड कर दीजिए व्यूअर्स को। रीबर्थ की ज़रूरत है, ठीक है, रीबर्थ करो। आप कहीं ना कहीं ख़त्म हो चुके हो अंदर से, आप हिम्मत लेकर के आइए। आप देखिए हर दुख के बाद सुख का समय ज़रूर आता है, तो आपकी ज़िंदगी में भी सुख का समय बहुत जल्द आता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको रीबर्थ करने की ज़रूरत है। आप बहुत ज़्यादा अपने को नेगेटिविटी में ले जा चुके हो, ठीक है। सो एक उम्मीद की किरण बिल्कुल आपके ज़िंदगी में मुझे यहाँ आती हुई दिखाई दे रही है। सो आप अगर अपने नए टारगेट्स पर, अगर आप अपने नए काम पर या नई चीज़ों पर अगर आप ध्यान देंगे तो डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी में ग्रोथ आती हुई दिखाई दे रही है। वाओ, देखिए माता रानी ने यहाँ पर आपको सक्सेस भेज दिया है। सो क्लेम ज़रूर कीजिएगा सक्सेस का कार्ड, क्योंकि माता रानी खुद शेर पर सवार होकर के आपको सक्सेसफुल लाइफ का आशीर्वाद देने के लिए खुद आई हैं। सो आपकी लाइफ में बहुत जल्द एक सक्सेसफुल लाइफ आप जीने वाले हो। खुशियाँ आपके पास ज़िंदगी में बहुत जल्द आती हुई दिखाई दे रही हैं। रिबेल का कार्ड। सो देखिए आपके पैरों में जो ये बेड़ियाँ बंधी हुई हैं ये भी धीरे धीरे करके खुल जाएंगी। जो भी आपकी ज़िंदगी में बाधाएं हैं, परेशानियां हैं, दुख है, वो बहुत जल्द खुलेगा और इन लोगों का कार्मिक्स इनको बर्बाद करके छोड़ देगा।
कंपैरिजन, देखिए आपका कंपैरिजन किया गया है दूसरे के साथ, किसी और के साथ, तो ये कंपैरिजन आपको कहीं ना कहीं बर्दाश्त नहीं होता है कि क्यों ये चीज़ें क्यों कंपेयर की जाती हैं, क्यों चीज़ों को सीधा सीधा नहीं लिया जाता है। सो देखिए ये कंपैरिजन ही है जो अब आपके पार्टनर को ये एहसास दिला रहा है कि आपसे बेस्ट कोई हो ही नहीं सकता है। अगर आपके पार्टनर किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन में है और आपको कंपेयर करते हैं ना अभी, तो उनको ये चीज़ रियलाइज़ हो रही है कि ऐसा नहीं है कि आपके साथ चीज़ें गलत थी और थर्ड पार्टी के साथ चीज़ें गलत सही, बट यहाँ पर चीज़ें बिल्कुल उल्टी हैं, आपके साथ चीज़ें सही थी और थर्ड पार्टी के साथ बिल्कुल गलत। तो इस चीज़ का एहसास आपके पार्टनर को कंपैरिजन करने के बाद ही आया है। सौरो, सो बहुत ज़्यादा अभी आपके पार्टनर मुझे यहाँ पर तकलीफ़ में भी दिखाई दे रहे हैं और आप भी तकलीफ़ में दिखाई दे रहे हैं। आपके अंदर ट्रांसफॉर्मेशंस आ रहे हैं, आपके अंदर चेंजेस आ रहे हैं, जिसकी वजह से आप बहुत जल्द इन दुखों से बाहर निकल जाओगे। माइज़र, देखो ये सब कुछ लेकर के भाग गए थे आपका, सारे सुख, सारे सुविधाएं, सारी चीज़ें ये ले जाकर लेके आपके पार्टनर के साथ भाग तो गए थे, लेकिन अब ये चीज़ें आपकी ज़िंदगी में वापस भी आती हुई मुझे दिखाई दे रही हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड यही बता रहा है कि चीज़ें आपकी लाइफ में वापस ज़रूर आएंगी, खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में वापस ज़रूर आएंगी, चाहे इस पार्टनर के रूप में हो या फिर किसी और के रूप में। सो ये थे आज के कार्ड, ये थे आज की रीडिंग, ये थे आज की गाइडेंस। आई होप आपके साथ रेजोनेट किए होंगे। अगर हाँ तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लिया है so very very thank you, नहीं किया है तो कर लीजिए। ओके, सब्सक्राइब कर, सब्सक्राइब करने का बटन पूरी तरीके से फ्री होता है और आपको tarot चैनल का हिस्सा बनना है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा। और चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you and have a nice day.